Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे इस तरह के एक्सटेंशन बोर्ड का वायरिंग कैसे करना है। तो यहाँ पे देख लीजिए हमारा तीन सॉकेट है और तीन स्विच है और इसके साथ में एक हमारा power socket भी है। तो इसका हमें कनेक्शन करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा एट वे पीवीसी बोर्ड है, इस तरह का होता है, जहाँ पे यहाँ पे आपको स्लॉट दिख रहा होगा, लाइनिंग किया हुआ इस तरह। यहाँ से इसे आप हटा सकते हैं और यहाँ पे स्विच और सॉकेट लगा सकते हैं। तो इस तरह का देखिए हमारा एक power socket है, इसे भी हम किस तरह से लगाएंगे वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिए आप इस तरह से जो कटर होता है उसे काट के या फिर हाथ से भी आप इसे काफ़ी आसानी से इसे इस तरह से थोड़ा सा प्रेस कीजिएगा तो ये टूट जाता है। देखिए इस तरह से इसका लॉक यहाँ पे लगा होता है, टूट जाता है और काफ़ी आसानी से इसमें आप सॉकेट और स्विच लगा सकते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा power socket लगाना है तो इसे कटिंग करना पड़ेगा क्योंकि ये इसके लिए नहीं बना हुआ है। तो इस तरह से नाइफ़ ले लीजिएगा और इस तरह से इसे आप कटिंग कर लीजिएगा। इसे लगाने पे देखिए ये पूरी तरह से नहीं आ रहा है तो इसे हमने फिर से थोड़ा सा ऊपर और नीचे के साइड में थोड़ा सा और काटना पड़ेगा। तो इस तरह से कटिंग करके आप आसानी से एक जो power socket है जो कि दस एम्पियर का है आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से ये फिट हो गया है। तो इसका नट बोल्ट लगा के आप फिट कर दीजिए, इसे कनेक्शन बढ़िया से हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने इसे पूरी तरह से फिट कर दिया है। अब इसके बाद हमें सारा स्विच और 5 पिन जो सॉकेट है इसे लगा देना है। तो चलिए इसे हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये लग गया है। अब हमें इसका कनेक्शन करना है। तो सबसे पहले हमें स्विच के नीचे वाले टर्मिनल में फेज वायर से कनेक्शन देना है। तो ये रेड कलर का हमने यहाँ पे फेज वायर लिया है जो कि स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पे हमने कनेक्ट किया है। तो यहाँ से होता हुआ ये जो नेक्स्ट वाला स्विच है उसके नीचे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट होगा। तो यहाँ पे हमने दो वायर लिया है ताकि एक तीसरे वाले जो स्विच है उसे भी हम एक साथ में कनेक्शन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने दो वायर को स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पे इस तरह से लगा देना है। इसे लगाने के बाद जो हमारा तीसरा वाला स्विच है उसके नीचे वाले टर्मिनल पे यहाँ पे चला जाएगा। और देखिए ये हमारा जो power socket है इसे हमें डायरेक्ट कनेक्शन देना है क्योंकि ये हमारा स्विच के साथ ऑपरेट नहीं होगा, इसे हमें डायरेक्ट ऑपरेट करना है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे और एक वायर लेना पड़ेगा और जो फेज टर्मिनल है मतलब जो सॉकेट का फेज मतलब लाइन वाला टर्मिनल है वहाँ पे इसे कनेक्ट कर देना पड़ेगा। तो इससे क्या होगा कि हमारा जो सॉकेट है उसमें एनी टाइम सप्लाई रहेगा क्योंकि हम इसे स्विच के साथ कनेक्शन नहीं कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा फेज का कनेक्शन यहाँ पे इस तरह से पूरी तरह हो गया है। अब देखिए एक वायर हम और ले लेते हैं जो कि हमारा मेन सप्लाई बोर्ड के साथ कनेक्शन के लिए इस तरह का हमने ले लिया है जो बोर्ड से बाहर की ओर कनेक्शन होगा। तो अब देखिए इसके बाद स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल को हमें 5 पिन सॉकेट के लाइन वाले टर्मिनल के साथ में कनेक्ट करना है, जिससे हमारा जो सॉकेट है वो ऑपरेट होगा। तो इस तरह से इस सॉकेट का स्विच के साथ होगा ऑपरेट। अब देखिए बाकी जो दो सॉकेट है उसे भी हमें स्विच के साथ कनेक्शन करना है बिल्कुल उसी तरह से। मतलब जो स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल को सॉकेट के लाइन वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर देना है, जहाँ पे आपका लाइन लिखा हुआ रहता है, मतलब एल लिखा हुआ रहता है। तो सॉकेट में आपको एल और एन दोनों लिखे हुए रहते हैं, तो एल मतलब लाइन वाला कनेक्शन। तो देखिए यहाँ पे हमारा फेज का कनेक्शन कंप्लीट हो गया है, जो कि हमने रेड वायर से दिखाया है। अब हमें न्यूट्रल का कनेक्शन करना है, तो उसके लिए हमने ब्लैक वायर लिया है। तो यहाँ पे दो ब्लैक वायर लेते हैं, एक हमारा सॉकेट में और एक हमारा मेन सप्लाई के लिए बाहर हो जाएगा। तो अब देखिए न्यूट्रल का जितना भी टर्मिनल है सॉकेट में, सभी को हमें कॉमन कर देना है आपस में। तो इस तरह से जैसे फेज का हमने कनेक्शन किया, बिल्कुल उसी तरह से न्यूट्रल टू न्यूट्रल पॉइंट पे हम कनेक्शन कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे तीनों न्यूट्रल पे हमने इस तरह से कनेक्शन कर दिया है। और इसका कनेक्शन के बाद जो हमारा power socket है उसमें भी न्यूट्रल का कनेक्शन करना है, जो कि हमारा न्यूट्रल वायर डायरेक्ट वहाँ पे कनेक्शन हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पे फेज और न्यूट्रल का कनेक्शन हो गया है। आप चाहे तो अर्थिंग वाले टर्मिनल पे भी यहाँ पे कनेक्शन कर सकते हैं। अब हमें देखिए इसे सप्लाई देके एक बार हम चेक करेंगे कि ये हमारा वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ये हमारा एट वे बोर्ड है जो कि पीवीसी का है, इसे हम यहाँ पे रख के अब इसमें हम सप्लाई देते हैं फटाफट और इसे चेक करते हैं। तो ये हमने बल्ब ले लिया है। देखिए हमारा स्विच बिल्कुल अच्छी तरीके से ऑपरेट हो रहा है यहाँ पे तीनों में। अब देखिए power socket को चेक कर लेते हैं। यहाँ पे हमने एक वायर के साथ कनेक्ट कर दिया है और ये हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से काम कर रहा है।